हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबको SP TUBE YouTube चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि आपका अगर e shram card बना हुआ है और आपका पैसा नहीं आया है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका पैसा आया है या नहीं आया है, और आप अपने e Shram card को कैसे अपडेट कर सकते हैं और उसका kyc कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों हम ये जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि आप अपना e Shram card का kyc कैसे कर सकते हैं, आप अपने e Shram card को अपडेट कैसे कर सकते हैं, और आप ये भी जान सकते हैं कि आपके e Shram card में पैसा आया हुआ है या नहीं आया हुआ है। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं आप तक पहुंचे तुरंत। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या डेस्कटॉप या लैपटॉप में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है e shram card, ठीक है। यहाँ पे e Shram card टाइप कर देंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि e shram dot G O V dot in के वेबसाइट पे आप यहाँ पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप ई श्रम की वेबसाइट पे ओपन हो चुके हैं। दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट लॉगिन हो सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन फ्री में कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी रजिस्टर्ड अपडेट, ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ गए हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपसे यूएन नंबर पूछा जा रहा है, ठीक है, और डेट ऑफ बर्थ पूछा जा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों आपके पास यूएन नंबर जब आपने e Shram card की रजिस्ट्रेशन की होगी तो आपको यूएन नंबर मिला होगा, ठीक है। तो अगर आपको यूएन नंबर नहीं पता है तो आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ऑलरेडी रजिस्टर्ड का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अपडेट प्रोफाइल यूजिंग आधार का ऑप्शन दिया है, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, जो आपने e Shram card बनाते समय आप मोबाइल नंबर जो दिए हैं उस नंबर को यहाँ पे भर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको कैप्चा कोड भर देना है और सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड भरने के बाद यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको भर देना है, ठीक है।
दोस्तों यहाँ पे आपको ओटीपी भरने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे आधार नंबर पूछा जा रहा है और यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पे देखिए फिंगरप्रिंट का दिया हुआ है और यहाँ पे एरिज मशीन का दिया हुआ है और यहाँ पे ओटीपी, ठीक है, और यहाँ पे आपको कैप्चा कोड भर देना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन में से जो भी आपके पास होगा, जैसे आपका आपके पास यहाँ पे फिंगरप्रिंट मशीन होगा तो ये सेलेक्ट कर लीजिएगा और आयरिस मशीन होगा तो ये सेलेक्ट कर लीजिएगा, और आपके पास इन दोनों में से कोई ऑप्शन नहीं है तो आप यहाँ पे ओटीपी वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लेंगे ओटीपी पे और यहाँ पे ओटीपी पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको आधार नंबर और ओटीपी सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे आपको कैप्चा कोड डाल के आपको कैप्चर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप दोस्तों यहाँ पे आधार नंबर और यहाँ पे ओटीपी और यहाँ पे कैप्चा कोड भरने के बाद यहाँ पे आप सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिल कर देना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे ओटीपी भरने के बाद यहाँ पे आपको वैलिडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका ऑप्शन आ गया है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे चेक पे चेक नहीं लगाना है, ठीक है। यहाँ पे आपको चेक नहीं लगाना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, अपडेट e kyc information, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस दिए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं अपडेट प्रोफाइल का और यहाँ पे डाउनलोड यूएन कार्ड पे और यहाँ पे फाइंड एलिजिबल स्कीम पे, ठीक है। यहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। तो आपको दोस्तों आपको करना क्या है कि आपको अपना प्रोफाइल अपडेट करना है, kyc करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं, एड्रेस देख सकते हैं और एजुकेशन इनकम आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंक अकाउंट का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है, क्योंकि इसी में आपको वो दिक्कत आ रही होगी, ठीक है। और यहाँ पे आपको फिर से यस पे क्लिक करना है। और यहाँ पे दोस्तों आने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप अपना बैंक अकाउंट जो नंबर डाला हुआ है यहाँ पे आप अच्छी तरह से बैंक के पासबुक से आप यहाँ पे मिला लेंगे, ठीक है। आप अपना नाम और बैंक अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड और बैंक का नाम अच्छी तरह से डिटेल्स इस पर मैच करा लेंगे। और फिर से आपको यहाँ पे भरने के बाद आप यहाँ पे अगर चाहें तो दोस्तों आप अपना बैंक अकाउंट चेंज भी कर सकते हैं। जैसे आपका पहले से पंजाब नेशनल बैंक अकाउंट है तो आपका अगर दूसरा अकाउंट ओपन हो चुका है, ई यहाँ पे स्टेट बैंक का आप ओपन करवा चुके हैं अकाउंट, तो आप अपना अकाउंट यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो सारा डिटेल्स अच्छी तरह से भरने के बाद यहाँ पे आपको करना क्या है कि अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना, ठीक है। इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे।
और कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे अपडेट प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको दोस्तों बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आप इस तरह से आप अपने e shram card की kyc कर सकते हैं और बैंक अकाउंट चेंज या उसी को करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप अपना ई श्रम को और यहाँ पे आप अपना e shram card की प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं और एड्रेस को भी अपडेट कर सकते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप को किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है, ठीक है, U P S S B dot in, ठीक है, यहाँ पे आपको सर्च कर देना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश असंगठित कर्मकार सामाजिक सुरक्षा बोर्ड, यहाँ पे आप इस वेबसाइट पे ओपन हो जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे की तरफ आना है, पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक आपको ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं भरण पोषण भत्ता योजना, ठीक है, यहाँ पे आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
तो यहाँ
दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके आप अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वाले लिंक पे आपको क्लिक कर लेना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपसे मोबाइल नंबर पूछा जा रहा है, ठीक है। मतलब जो भी आपका e shram card में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस नंबर को यहाँ पे आपको डाल देना है। दोस्तों यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे और सर्च बॉक्स पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आप अपना फ़ोन नंबर डालिएगा। दोस्तों यहाँ पे मोबाइल नंबर भरने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका स्टेटस ओपन होके आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका नेम शो कर दिया गया है और यहाँ पे आपका फादर्स एंड हस्बैंड्स नेम बता दिया गया है और यहाँ पे आपको एड्रेस बताया गया है और यहाँ पे आपका डिस्ट्रिक्ट बता दिया गया है और यहाँ पे आपको इस साइड में आना है थोड़ा सा। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका अमाउंट शो करा दिया गया है कि कितना आपका अमाउंट आया हुआ है और यहाँ पे आपका फ़ोन नंबर आ गया है और यहाँ पे आपका स्टेटस सक्सेस दिखा देगा, ठीक है। दोस्तों इस तरह से आप अपना सारा स्टेटस चेक कर सकते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका e shram card में एक हज़ार रुपये का अमाउंट क्रेडिट हुआ है और ये भी आपको यहाँ पे बता दिया गया है कि आपका स्टेटस मतलब क्लियर है। तो दोस्तों आपका इस नंबर से जितने भी e shram card रजिस्टर्ड होंगे आपका सारा डिटेल्स यहाँ पे सबका दिखा देगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने e shram card का स्टेटस चेक कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है और आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आप अपना e shram card का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, दिल से।